नमस्कार दोस्तों स्वाधत करता हूँ आपके अपने चैनल टेक्नोविल्स मैं मैं हूँ आपका 27.60 और यहां पर लेकिया हूँ आज आपके लिए डेली डोस और आख्षा करता हूँ आपको ये डेली डोस पसंद आएगी अगर आती है तो वीडियो को लाइक और शेक करना म दो लिएगा और जितना हो सके सेफे लाइए और हो सके तो डोनेट कीजिए तो चली अब पता लगाते हैं आज के डेली डोस के बारे में तो चली दोस्तों बते लगा लेते हैं अचके इस डेली डोस के बारे में और आशा करता हूँ आपका अमरा प्रिवेस डेली डोस पसंद आया होगा यहाँ पे आइनली आ चुका है आसूस के सेंवन 5G के अंदर एंडर 10 अपडेट और यहाँ पे हमने वीडियो पोस्ट कर दिया है अगर आप देखनी पाया है तो जाहिए हमारे चैनल पे वीडियो चेक किजे और बताईए कैसा लगा यहाँ पर बात करें आज के सबसे वेली डेली डोस की तो यहाँ आ रही है 91 मुबाइल्स की दरव से और यहाँ पे इन्हों ने बताई कि जो Samsung Galaxy S10 Lite और Note 10 Lite दिसमर में लाँच अना वाला था अब वो डिले हो चुका है और अब यह लाँच होगा मिड जन्वरी तक तो अगले साल यह आपको देखनो मिलागा और देखते हैं किस प्रकार से S10 Lite और Note 10 Lite आते हैं क्या और फीचर होते हैं क्या लूक होता है और क्या होती है प्रैसिंग बात करें अगली डेले डेले दाज़ी तरह यह आ रही है यहां आपको Mediatek का Helio A22 chipset मिलाता है 2GB RAM मिल दाएगी 32GB internal storage मिल दाएगा और 512GB तक आप expand कर सकते हैं बात करें और चुदोगी तो यहां आपको 13MP प्लस 2MP का dual rare camera मिल दाएगा LED flash आपको यहां मिलेगा 5MP का आपको front camera मिल दाएगा यहां बे बात करें बैटरी की तो बैटरी आपको मिलती है 4000mAh की और आपको AI assisted यह बैटरी मिलेगी और कमनी का कहना है कि आपको 2 दे याने 2 दिन तक की बैटरी लाइफ मिल दाएगी यहां बात करें और क्या चीज़ा मिल दाथी तो Android 9Pi पर चलता है और सारे common feature आपको मिल दाते हैं बात करें availability and pricing की तो बोले जा रहे है mid December से आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा और यहां पर pricing रखी गई है 5999 तो बताई क्या सोचते हैं और क्या आप इस Nokia 253 को लेना पसंद करेंगे तो कमेंट की जो रूत आई है पात करें अगली डेलेड़ दे या आ रही है D2OH की तरफ से और यहां पर इनोंने अन्विल कर दिया है Magic Voice Enable डिवाइस को और यहां पर आप देख सेते हैं कुछ इस प्रकार से डिवाइस मिल रहा है एक तरगे से Amazon की जो Fire Stick आती है कुछ उसी प्रकार से यह आपको मिलेगा यहां पर बात करें क्या मिल दाता है तो आपको Built-in Alexa मिल दाएगा यहां पर आपको Watcho, Sony Leaf, Z5, Alt-Bala G यहां Wi-Fi मिल दाएगा, Bluetooth मिल दाएगा और यहां पर सारी आप चीज़े कर सकते हैं और सारी चीज़े आप देख सकते हैं बात करें अवे ब्लीडियन प्रैसिंग के तो यह अवलेबल हो चुगा है और यहां पर प्रैसिंग रखी गई है 1199 और कमनी ने काया कि 3 मेने आपको Free मिलेगा उसके बाद यहां पर आपको 49 रुपीस पर मन देना होंगे और यहां पर आप इसके पूरे इंचरेमेंट ले सकते हैं तो बताई क्या आप सोचते हैं और क्या आप इस D2H को मैजिक को लेना पसंद करेंगे तो कमेंट की जिए रुदाईए बात करें अगली डेले डाद यह आ रही है सैंसेंग की तरह से और यहां पर इनोंने इंडिया में अन्विल कर दिये है इनकी नई The Wall TV को और यह है दुनिया की पहली modular micro LED डिस्प्ले वाली और यहां पर आपको मिलता है 0.8 mm pixel picture technology और यहां आपको यह 3 साइज में मिलेगी एक है 146 inch जो कि 4K resolution के साथ आएगी फिर 219 inch की आपको मिलती है 6K resolution के साथ और फिर आपको 292 inch की मिलेगी और यह आपको मिलेगी 8K resolution के साथ यहां मैं बात करहूं उट चुदों की तो और जो quality है वो बहुत ही गजब की मिलेगी बहुत ही ला जवाब आपको experience मिलना माला है बात करहें availability और प्रैसिंग की तो यह available हो जाएगी जल्दी और यहां पर pricing स्टार्ट हो रही है 3.5 करोड से तो बताई क्या सुचते हैं और क्या आप इस The Wall TV को लेना पसंद करेंगे तो comment की ज़िए और बताईए बात करें अगली डेलेड आज़िए यह आ रही है फिर से HMD Global की तरह से और यहां पर अगर आप यूज करते हैं इनका Nokia 9 Peer View तो यहां आपके लिए एक अच्छी न्यूज है finally आ चुका है Android 10 Update और यहां पर आपको कुछ यह नहीं चीज़ें मिल दाएगी जिसके अंदर आपको Dark Theme मिल रही है, Privacy Control देखने मिल रहा है, Location Control, Security Updates, Family Link, Smart Reply, Gesture Navigation यह चीज़ें मिल दाएगी और यहां जो आपका और और एल एक्सपिरेंस है वो और बहतर और लाजवाब हो जाएगा तो बताई क्या सुसते हैं, और क्या आप भी वेट कर रहे थे अपने Nokia 9 Peerview के अंदर Android 10 का, तो कमेंट की जो रुताइए बात करें, अगली डेले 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 यह आ रहे है, Qualcomm की तरह से, और यहां पर आप जानते हैं, हाली में उन्मिल की है, इनकी नई चिपसेट यह है, Snapdragon 865 अब इसका Geekbench score सामने आ चुका है, जो कि पहला result है, और यहां पर आप देख सेते हैं, कुछ इस प्रवार से, सिंगल कोर और मल्टी कोर में इसने score किया है, और इस score अच्छा है, परमतु अब आप अदाई क्या सोसते हैं, और क्या आपको यह score पसंद आया कि निया, बात कर हैं, कुछ इस प्रवार से का लुक देखो मिल रहा है, बात करें, फीचर की, तो यहां पर कमनी न बताए कि आपको मिल दाएगी 55 इंच की डिस्प्ले, 4K Ultra HD Resolution मिल लगा, 60 Hz refresh rate मिलेगी, 400 nits peak आपको brightness मिल दाएगी, 1200 ratio 1 आपको contrast ratio मिलेगा, 178 degree आपको weaving angle मिल दाएगे, बात क अधर चीज़े आपको मिल दाएगी, जैसे Dolby Audio हो गया, DTS Pro Surround Sound हो गया, यहां पर इसी चीज़े मिल दाएगी, बात करें यहां पर processor की, तो यहां पको quad core processor मिलता है, 1 GHz पर clocked है, यहां पर Mali 450 GPU मिल दाएगा, 2.25 GB आपको यहां पर memory मिल दाएगी, याने RAM मिल दाएगी, यह Solar GB का आपको internal storage मिल दाएगा, Bluetooth 5.0 मिल दाएगा, Wi-Fi मिल दाएगा, 3X HDMI port मिल दाएगे, 2X USB port आपको यहां मिल दाएगे, Android 9 Pie पर यह चलता है, Chrome का support देखो मिल दाएगा, Netflix, YouTube, Hotstar, pre-installed rate आपको मिलेगे, यहां पर बात करें, availability and pricing की, तो यहां पर यह दिसंबर में available हो जाएग 10 December तक और यहां पर pricing रखी गई है, 41,999 तो बदाएग क्या सोचते हैं, और क्या आप इस Nokia की नई TV को लेना पसंद करेंगे, तो कमेंट की जिए और बदाएगे, पात करें, अगली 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 शूराघ स सकते हैं, तो अगली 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 में अगली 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 मदाइग सोचते हैं, जो कोस अगली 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 अधा, भारत माता की जै